क्या है बेसिक रोटेशन, ठीक है। तो मैंने इसलिए सोचा कि आपको पेज के अंदर प्लेयर क्या किस तरीके से अपनी पोजीशन को बदलते हैं। देखो ये हो गया फ्रंट रो दोनों में, position first, position second, position हो गया ब्लॉकर, ठीक है, एक हो गया यूनिवर्सल, और दो खेलते हैं अंदर अटैकर, ठीक है। कौन खेलते हैं? दो अटैकर। बी टीम ने पॉइंट को गेन किया, ठीक है। अभी रोटेशन नहीं होगा, जब ये वाली बी टीम, जब बी वाली team. Hey guys, welcome back to my another video. और आज मैं आपको इस वीडियो में एक कॉपी और पेन के थ्रू आपको बताने वाला हूँ volleyball प्लेयर की पोजीशन और आपको रोटेशन, वो भी क्या है बेसिक रोटेशन, ठीक है। तो मैंने इसलिए सोचा कि आपको पेज के ऊपर समझाऊंगा ना तो आपको ईजिली समझ में आएगा, क्योंकि मेरे पास बहुत सारी कमेंट आ रही हैं इसकी रोटेशन की, सर ये बताओ वो बताओ, तो मैं आपको ये सब कुछ यहीं पे क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने हमारा इंस्टाग्राम अकाउंट फॉलो नहीं किया तो उसको ही फॉलो करो, साथ ही साथ आपने हमारी जो मेंबरशिप है उसको नहीं लिया तो उसको भी लो, मैंने उसके बारे में आपको बता रखा। और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब
Audio Jungle. Audio Jungle.
क्या है नेट। अब नेट में क्या नेट है, बीच में ये कोर्ट हो गया, थोड़ा सा छोटा बन गया। तो इसमें टू जोन्स होते हैं, एक होता है फ्रंट जोन और एक होता है बैक जोन। देखो ये वाली जो पोजीशन है ये है फ्रंट जोन कह सकते हो या फ्रंट रो कह सकते हो, ठीक है। और ये बैक जोन कह सकते हो या बैक रो कह सकते हो, ठीक है। अब जो फ्रंट रो होता है वो होता है कितने का, वो होता है 3 मीटर का। कितने का? 3 मीटर का। बैक रो होता है 6 मीटर का, ठीक है। अगर मैं टोटल बात करता हूँ तो ये हो जाता है 18 मीटर का, ठीक है। तो ये कोर्ट का एक आपको नॉर्मली मैंने बता दिया, क्योंकि रोटेशन में क्या होता है कि जब तक हमें कोर्ट का क्लियर ना हो तो हम रोटेशन की बात करते नहीं। तो मैं इसमें भी आपको बेसिक बताता जाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम पोजीशन की बात करेंगे। किसकी? पोजीशन। तो पोजीशन कौन कौन सी, देखो अब पोजीशन में सबसे फर्स्ट पोजीशन कोर्ट के अंदर बैक जोन से स्टार्ट होता है। तो बैक जोन में सबसे फर्स्ट पोजीशन यहाँ आता है, सेकंड पोजीशन फ्रंट रो में चला जाता है, वो यहाँ आता है, थर्ड पोजीशन मिडिल में यहाँ, फोर्थ पोजीशन थर्ड के इधर फ्रंट जोन में, ठीक है। और फिफ्थ पोजीशन फोर्थ के नीचे, मतलब लेफ्ट बैक, ठीक है। और सिक्स्थ पोजीशन सेंटर में, ठीक है। तो ये volleyball पोजीशन होती है, इसी के हिसाब से हमको रोटेशन करना होता है। मतलब मैं कहूँगा फर्स्ट नंबर पे कौन है, ये सेटर है, सेकंड नंबर पे ब्लॉकर है, थर्ड पे ये है, पांच पे libero है। तो वो हमने डिसाइड किया होता है। तो इस तरीके से आपको पोजीशन क्लियर हो जानी चाहिए, जो भी इस वीडियो को देख रहा हो बेसिक। तो सबसे पहले पोजीशन नंबर 1 पे ये, सेकंड ये, थर्ड ये, फोर्थ ये क्या है, फ्रंट रो, मतलब 3 मीटर के अंदर। अब जो फ्रंट रो में आएंगे वो 2 3 4 आएंगे और बैक जोन में आएंगे 1 6 5 आएंगे। तो ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए क्या है पोजीशन, ठीक है। नेक्स्ट अब क्लियर करेंगे कि अब volleyball के अंदर प्लेयर कितने होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो प्लेयर होता है वो होता है सेटर। कौन होता है? सेटर। सेटर कौन होता है? जो बॉल को सेट करता है। क्या करता है? बॉल को सेट करता है। देखा होगा आपने, जो बॉल को बनाता है उसको हम सेटर कहते हैं। सेकंड होता है ब्लॉकर। ब्लॉकर कौन होता है? जो बॉल को ब्लॉक करता है, जिसको हम मिडिल ब्लॉकर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मिडिल ब्लॉकर, क्योंकि उसकी पोजीशन हमेशा कहाँ पे आती है? 3 नंबर पे सबसे ज़्यादा उसकी पोजीशन आती है। थर्ड नंबर पे आ जाता है यूनिवर्सल। यूनिवर्सल, अब यूनिवर्सल किसको कहते हैं? जो अपोजिट साइड होता है, अपोजिट साइड होता है, अपोजिट साइड हिटर कहते हैं इसको, यूनिवर्सल को, ठीक है। अब यूनिवर्सल वो होता है जो पास नहीं लेता है, उसको हम इस तरीके से सेट करते हैं कि जहां पर उसका पास आए ही ना, ठीक है। और वो बैक रो से ज़्यादातर वो कहाँ से हिट करता है? वो बैक रो से हिट करता है, मतलब जहाँ से एक नंबर होता है उसका ज़्यादातर पोजीशन यहाँ से आता है, यहाँ से वो हिट करता है बैक रो से, ठीक है। फोर्थ आ जाता है आपका अटैकर, जिसको हम क्या कहते हैं? आउटसाइड हिटर भी कहते हैं, रिसीविंग अटैकर भी कहते हैं, ठीक है। रिसीविंग अटैकर इसलिए क्योंकि ये जो अटैकर होता है libero के साथ ये कितने होते हैं? दो होते हैं। कितने होते हैं? दो होते हैं। जब भी टीम में होते हैं दो होते हैं। ये अटैकर ऐसे होते हैं जो पास लेके खेलते हैं, libero के साथ इनका पास आता है। मतलब अगर libero सेंटर में है तो ये दोनों अटैकर फर्स्ट नंबर और 5 नंबर पर होंगे, मतलब इनका तो पास रहता है, ठीक है। तो टीम में जो पासिंग की जिम्मेदारी होती है ये दोनों रिसीविंग अटैकर तो libero पे होती है, ठीक है। और कोई पास नहीं लेता। अगर आपकी टीम वीक है पासिंग में तो हम यूनिवर्सल को पासिंग के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। Then fifth position आती है libero. libero कौन? libero वो प्लेयर है जो डिफेंस के लिए डिफेंस, इसको हम डिफेंस स्पेशलिस्ट कहते हैं। और इसकी जो जर्सी होती है ये भी अलग होती है और इसकी जो हाइट होती है वो भी शॉर्ट होती है, ठीक है, ठीक है। तो ये इसकी ये जो डिफेंस के लिए रखा जाता है ये होता है libero. अब मैं आपको एक एक करके आगे बताऊंगा इनको कैसे कैसे रखा जाता है। अब इसमें जो बात करते हैं वो करते हैं कि अब लोग कहेंगे प्लेयर तो सर आपने 5 ही बताए, अब 5 नहीं है, कितने 6। देखो कैसे, एक हो गया सेटर, एक हो गया ब्लॉकर, ठीक है, एक हो गया यूनिवर्सल, और 2 खेलते हैं अंदर अटैकर, ठीक है। कौन खेलते हैं? 2 अटैकर खेलते हैं और एक libero. तो कितने हो गए? ये टोटल 6 प्लेयर हो गए। बट आप एक नॉर्मल टीम अगर रिप्रेजेंट कर रहे हो कोर्ट के अंदर तो 6 प्लेयर खेलते हैं। बट अगर मैं बात करता हूँ किसकी, जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं रोटेशन, रोटेशन के अंदर आपके 7 प्लेयर खेलते हैं। कैसे? एक सेटर, दूसरा यूनिवर्सल, तीसरा ब्लॉकर, ब्लॉकर फर्स्ट और ब्लॉकर सेकंड, चौथा अटैकर फर्स्ट और अटैकर सेकंड, पांचवा libero. तो टोटल प्लेयर कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6 7। रोटेशन के अंदर हमेशा 7 प्लेयर खेलते हैं। और volleyball के अंदर टोटल जो प्लेयर होते हैं वो कितने होते हैं? 12। कितने होते हैं? 12। 2 सेटर, 3 यूनिवर्सल, 2 ब्लॉकर, 4 अटैकर, 1 libero, ठीक है। कितने हो गए? 12 प्लेयर होते हैं volleyball के टीम के अंदर, ठीक है। अब हम बात करते हैं रोटेशन। अब रोटेशन आपने वर्ड सुना, मैंने आपको पोजीशन बताई, first, second, third, fourth, fifth, sixth. ये अगर आपको सही से पता है, कोर्ट के अंदर आप खड़े हो गए, जो आपका लेफ्ट हैंड साइड होगा वहाँ से आपकी क्या चालू होगी, फर्स्ट पोजीशन, उसके बाद सेकंड फ्रंट रो में, थर्ड फ्रंट रो में, फोर्थ फ्रंट रो में, बैक रो में, फिफ्थ, सिक्स्थ, ठीक है। जो प्लेयर की पोजीशन होती है वो कैसी होती है, ये प्लेयर की पोजीशन कैसे, कुछ ऐसे है, ठीक है, ऐसे घूम के आ रही है। तो ये क्या होता है, आपने घड़ी देखा, क्लॉक देखो, यहाँ देखो ये क्लॉक, ठीक है, ये रहा टाइमिंग, ये रही सुई, ठीक है। अगर घड़ी ऐसे घूमती है और एक घड़ी ऐसे घूमती है, तो अगर ये घड़ी इस तरफ घूम रही है तो ये क्या है, एंटी क्लॉकवाइज। क्या है? एंटी क्लॉकवाइज, मतलब कैसी है, उल्टी डायरेक्शन है, ठीक है। जो प्लेयर की पोजीशन होती है उल्टी डायरेक्शन में घूमती है, मतलब first, second, third, fourth, fifth, sixth, ठीक है। बट जो रोटेशन होता है, क्या होता है रोटेशन, वो होता है क्लॉकवाइज, ठीक है। वो कैसा होता है, वो कुछ इस तरीके से होता है, जिस तरीके से देखो आपकी घड़ी ऐसे, जैसे 1 बज गया, यहाँ 3 बज गए, यहाँ 4 बज गया, कुछ इस तरीके से, मतलब ये जो एरो है इस तरीके से घूमेगा, ठीक है। रोटेशन में जो पोजीशन होती है वो कैसी होती है, रोटेशन में कैसी होती है? क्लॉकवाइज, ठीक है। तो आपको जो रोटेशन और पोजीशन रखनी हो कैसी? क्लॉकवाइज। जैसे कि अब जैसे हमारी टीम ने पॉइंट लिया, ठीक है, तो जो 2 नंबर का प्लेयर है वो कहाँ जाता है? यहाँ पर 1 नंबर पे, एक वाला 6 नंबर पे। तो ये इस तरीके से पोजीशन चेंज होती है। तो ये कैसा होता है? क्लॉकवाइज, ठीक है। जब भी हम रोटेशन करते हैं वो क्लॉकवाइज होती है और प्लेयर की पोजीशन कैसी होती है? Anti clockwise. तो ये हो गया एक बेसिक रोटेशन। अब मैं बता दूं कि किस तरीके से रोटेशन में हम घूमते हैं। देखो मैंने ये बना दिया, एक कोर्ट ये बना दिया, एक कोर्ट ये बना दिया, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा क्लॉकवाइज के मतलब रोटेशन के अंदर प्लेयर किस तरीके से अपनी पोजीशन को बदलते हैं। देखो ये हो गया फ्रंट रो दोनों में, position first, position second, position third, position fourth, position fifth, position six, ठीक है। अब होता क्या है कि मैंने कहा था कि क्लॉकवाइज घूम, अब देखो रोटेशन होती कब है ये आपको समझ लेना। जैसे कि ये वाली टीम है, इस टीम का नाम है ए, इस टीम का नाम है बी। इसने सर्विस कराया, ठीक है, ए टीम ने सर्विस कराया और इसने पॉइंट ले लिया। क्या किया इसने? पॉइंट गेन किया, मतलब इसने गेन किया। जब इस टीम ने पॉइंट गेन किया है तो अगली सर्विस किसकी आएगी? दोबारा किसकी आएगी? ए टीम की। अब ए टीम ने दोबारा सर्विस कराया, ठीक है। बट अब क्या हुआ कि जब इसने दोबारा सेकंड टाइम ए टीम ने सर्विस कराया तो इसका पॉइंट नहीं आया। किसका पॉइंट आया? बी टीम का। किसका पॉइंट आया? बी टीम ने पॉइंट को गेन किया, ठीक है। अभी रोटेशन नहीं होगा। जब ये वाली बी टीम, जब बी वाली टीम पॉइंट को लूज करेगी, क्या करेगी? पॉइंट को लूज करेगी, मतलब अगली बार इसने कराया, जब बी ने सर्विस कराया, अब इसने पॉइंट क्या कर दिया? लूज कर दिया। अब दोबारा सर्विस किसकी आ गई है? ए की। किसकी आ गई है? ए की दोबारा सर्विस आ गई है, ठीक है। इस टाइम क्या होगा, अभी सर्विस कौन करा रहा था? फर्स्ट नंबर। और कभी भी सर्विस को volleyball के अंदर कराते हैं वो लेफ्ट साइड में बैक रो में जो प्लेयर होता है 1 नंबर पे वो सर्विस कराता है। ये हरदम सर्विस वाला होता है, 1 नंबर वाला, ठीक है, ठीक है। तो ये बंदा जो ए सर्विस आएगी वो किसकी आएगी? दोबारा जब आएगी वो किसकी आएगी? 2 नंबर की सर्विस आएगी। किसकी आएगी? 2 की। मतलब एक बार जो सर्विस करा देता है, मतलब वन नंबर पर अगर सेटर खड़ा है, इसने सर्विस करा दी है तो दोबारा इसकी सर्विस नहीं आएगी, इसके बाद जिस जो प्लेयर होगा उसकी सर्विस आएगी, ठीक है। तो अगली बार फिर जब कट हो जाएगी सर्विस तो नेक्स्ट टाइम जिसकी सर्विस आएगी तो किसकी आएगी? अगले की आएगी, ठीक है। तो सर्विस हरदम चेंज होती रहती है, कैसे? जब पॉइंट गेन होता रहता है, ठीक है। अब मैं बताता हूँ ये घूमते कैसे हैं। देखो फर्स्ट नंबर पे ये है, ठीक है। अब जैसे कि हमने पॉइंट लिया, ठीक है, बी वाले ने लूज किया था, बी वाले ने यहाँ लूज कर दिया पॉइंट, तो नेक्स्ट अब किसकी हमारी जब सर्विस आएगी तब ये जो 1 नंबर का प्लेयर है वो कहाँ चला जाएगा, 6 नंबर पे, 6 वाला 5 पे, 5 वाला 4 पे, 4 वाला 3 पे, 3 वाला 2 पे और ये 1 पे, ठीक है। ये मैंने प्लेयर की पोजीशन चेंज की है, ये मेन पोजीशन एक वाला एक ही पे है, बट ये जो प्लेयर की पोजीशन वो मैंने चेंज कर दिया। तो अब किसकी सर्विस आई, 2 नंबर की, ठीक है। अब इसकी सर्विस है, ठीक है। तो ये जो रोटेशन हुआ कैसा हुआ, क्लॉकवाइज। कैसा हुआ, क्लॉकवाइज। तो इस तरीके से जो रोटेशन होता है, ठीक है। तो एक मैं छोटा सा ड्रॉ करके और बता दे रहा हूँ, जैसे कोई प्लेयर वाले टीम बताता हूँ। देखो ये फ्रंट रो, यहाँ सेटर खड़ा है, इसके सेटर के अपोजिट में होता है यूनिवर्सल, ठीक है। ये ब्लॉकर खड़ा है, ब्लॉकर का अपोजिट में होता है libero, ठीक है। और यहाँ अटैकर फर्स्ट और ये अटैकर सेकंड, ये ब्लॉकर फर्स्ट, ठीक है। यहाँ पर जैसे अगर यहाँ पे सेटर खड़ा है, ठीक है, ये सेटर खड़ा है, अब नेक्स्ट टाइम अगर इसने सर्विस कट कर दी है, ठीक है, और जब दूसरी बार हमारी टीम की जब सर्विस आएगी तो कौन कराएगा, A1 कराएगा। कौन कराएगा, A1 कराएगा, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि हर प्लेयर का कोई ना कोई क्रॉस होता है। जैसे सेटर का क्रॉस होता है यूनिवर्सल, ब्लॉकर का क्रॉस होता है libero, अटैकर फर्स्ट का क्रॉस होता है अटैकर फर्स्ट, ठीक है। आप कभी भी रोटेशन को भूलते हो तो इस तरीके से देख के आपको याद कर लेना है कि अगर भैया मेरे क्रॉस कौन था, ये था, अच्छा मेरी पोजीशन यहाँ पे अटैकर फर्स्ट की 2 नंबर पे है तो इसकी कहाँ पे आएगी, 5 नंबर पे। यूनिवर्सल की पोजीशन कहाँ पे है, 4 नंबर पे है, तो सेटर की कहाँ पे आएगी, 1 नंबर पे। ब्लॉकर की पोजीशन 3 पे है तो libero की पोजीशन 6 पे आएगी। तो अपने प्लेयर को हरदम देखते रहना, जिससे कि आपका जो रोटेशन होगा वो कभी भी गलत नहीं होगा। तो इस पे आपको रोटेशन ऐसे कभी भी आपको गलत नहीं होगा। तो हर प्लेयर का कोई ना कोई क्रॉस है, अपनी क्रॉस पोजीशन देखो और रोटेशन समझो। तो ये था एक बेसिक रोटेशन, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बाद रिसीविंग रोटेशन, ठीक है। तो ये मैंने आपको नॉर्मली समझा दिया, कोई भी दिक्कत हो आप नीचे कमेंट कर दो, ठीक है। तो इसमें बस इतना ही। तो गाइज मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताया कि रोटेशन क्या होता है, बेसिक रोटेशन। तो इसका मैं एक अपग्रेड वीडियो बनाऊंगा, कैसे कि जहां प्लेयर को खड़े खड़े करके, जैसे मैंने लास्ट ईयर बनाया था, उससे भी अच्छा वीडियो लेकर आऊंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने हमारा जो मेंबरशिप वाला ऑप्शन है उसको ज्वाइन नहीं किया तो 29 रुपीज़ है ओनली, आप उसको ज्वाइन करो और जैसा प्यार सपोर्ट दिखाओ। और साथ साथ आप हमारा जो volleyball के कमेंट है, कंटेंट है, आपको जिस टाइप का वीडियो चाहिए सब कमेंट करो नीचे, ठीक है। करते रहो, प्यार सपोर्ट दिखाते रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो हमारा AB volleyball channel. तो बाय बाय।